Welcome बच्चों, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे class 6 English chapter 1 learning together की पूरी एक्सरसाइज। जो वर्ड मीनिंग यहाँ दी हुई है बच्चों, मैंने डिटेल्ड वर्ड मीनिंग अपने चैनल पर अपलोड की है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, answer the following questions. A, how do you make your teachers beam? By working very hard we make our teachers beam. यानी यहाँ पूछ रहा है कि आप अपने शिक्षकों को कैसे खुश करते हैं। तो बच्चा इस पोएम में कहता है कि हम बहुत कड़ी मेहनत करते हैं और अपने टीचर्स को खुश करते हैं। By working very hard we make our teachers beam. Question number B है, what new things do you learn every day? Means आप कौन सी नई नई चीज़ें प्रत्येक दिन सीखते हैं। आंसर है बच्चों, we learn multiplication, playing, dancing, singing, reading and writing etcetera new things every day. Means हम गुणा करना, खेलना, डांस करना, गाना गाना, पढ़ना और लिखना इत्यादि नई नई चीज़ें प्रत्येक दिन सीखते हैं। क्वेश्चन नंबर सी है, name the subject you study in class. मतलब आप उन विषयों के नाम बताइए जो आप अपनी कक्षा में सीख रहे हैं। आंसर है बच्चों, we learn math, science, history, geography, Hindi and English in the class. Means हम गणित, विज्ञान, इतिहास, भूगोल, Hindi और अंग्रेजी अपनी कक्षा में सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do you enjoy with your friends in school? Answer, we play in the ground, sing songs and read books. Thus we enjoy with our friends in the school. Means कि हम विद्यालय में अपने दोस्तों के साथ ग्राउंड में खेलते हैं, गाने गाते हैं, किताबें पढ़ते हैं। इस तरह से हम एक दूसरे के साथ एंजॉय करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है बच्चों, match column A with column B to complete the lines of the poem. Column A में कुछ सेंटेंस लिखे हैं, कॉलम बी में कुछ सेंटेंस लिखे हैं। अगर आपको पोएम याद है तो आपको बस जिस लाइन के बाद जो लाइन आती है उससे मिलाना है। देखिए कैसे, see the big smile on my face. तो हम सी द बिग स्माइल को किससे मिला देंगे? On my face.
We work hard each busy day, तो हम इसको किससे मिला देंगे? Each busy day. 9 times 9 is 81, तो इसे मिला देंगे 81 से। Books to read, poems to say, तो बुक्स टू रीड को हम मिला देंगे पोएम्स टू से से। Again reading, writing, spelling to, तो इसे मिला देते हैं स्पेलिंग टू से। नेक्स्ट देखिए कह रहा है make a list of rhyming words from the poem, one has been done for you. Place, face. यहाँ पे एक फ्रेज भी लिखा है बच्चों, education is a way to get success in life, मतलब जिंदगी में सफलता प्राप्त करने के लिए शिक्षा एक रास्ता है, मतलब शिक्षा के ज़रिए आप अपनी ज़िंदगी में सफलता हासिल कर लेते हैं। चलिए अब हम अपने पोएम्स में से रैमिंग वर्ड्स को छांट के उसकी एक लिस्ट बना लेते हैं। पहला रैमिंग वर्ड जो है बच्चों वो है देखिए प्लेस, फेस। हर लाइन के एंड में जो अक्षर आता है बस आपको उसी पे ध्यान देना है। नेक्स्ट देखिए team, beam, day, play, song, long, say, day, to, do. फिर है आपका एंड्स, फ्रेंड्स, मेड और ग्रेड। ये सभी हमारे इस पोएम में आए हुए रैमिंग वर्ड्स हैं। रैमिंग वर्ड्स वो होते हैं बच्चों जिनका प्रोनाउंसिएशन यानी जिनका उच्चारण इंग्लिश में सेम होता है। जैसे आपने अभी यहाँ देखा ना, टीम, बीम, प्लेस और फेस हमारे लिए पहले से लिखा हुआ था। इस कविता के उच्चारण, Hindi अर्थ और वर्ड मीनिंग की वीडियो मैं यहाँ लगा दे रही हूँ, आप यहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट उन वीडियोस को भी पढ़ सकते हैं। तो पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में।